नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैक की तरफ से जो है एक नया नोटिस जारी हुआ है जिसमें बताया गया है कि आप सभी का अर्धवार्षिक एग्जाम यानी समेटिव असेसमेंट वन का एग्जाम कब से कब तक होगा, वन से लेकर एट तक। और साथ ही में आगे बताने वाले हैं जैक की तरफ से क्लास नाइन, टेन, इलेवेंथ और ट्वेल्थ का प्री बोर्ड का एग्जाम कब होने वाला है। तो शुरू से लेकर अंत तक वीडियो में बने रहे। चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आप लोग किस किस सब्जेक्ट की तैयारी करना चाहते हो वो नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसमें आप लोग का एग्जाम का रूटीन भी दिया हुआ है, किस तिथि को कौन कौन सा एग्जाम होने वाला है। तो दोस्तों चलिए देखते हैं क्या लिखा गया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नोटिस पे, यहाँ पे जो जैक के तरफ से ये नोटिस को जारी किया गया है, आप डेट देख सकते हैं उनतीस नवंबर को ही ये लेटर जारी हुआ था, जिसमें जो है यहाँ पे देख सकते हैं किन किन पदाधिकारियों के यहाँ पे लेटर जारी किया गया निदेशक के तरफ से। और इसमें लिखा गया हेडिंग में देख सकते हैं, यहाँ पे सबसे पहले हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे क्या लिखा गया है, शैक्षणिक सत्र 2023-24 में कक्षा एक से आठ के विद्यार्थियों हेतु अर्धवार्षिक योगात्मक मूल्यांकन यानी समेटिव असेसमेंट वन के संबंध में, ठीक है, कहां से कहां तक, क्लास वन से लेकर एट तक। तो क्लास वन से लेकर एट तक में कोई भी अगर है तो प्लीज इस वीडियो को शेयर कर दे ताकि वो लोग ससमय जो एग्जाम का तैयारी कर सके, ठीक है। और आगे जानेंगे हम लोग कि प्री बोर्ड का एग्जाम कब होने वाला है उसको लेकर भी। तो देख सकते हैं इसमें जो इन लोगों का रूटीन को लेकर क्या लिखा गया है, उपयुक्त विषय के संबंध में यह अंकित करना है कि राज्य सरकार नियंत्रणाधीन सभी कोटि के विद्यालय कक्षा एक से आठ तक की पढ़ाई होती है, सरकारी मॉडल गैर सरकारी सहायता प्राप्त जो है एवं अस्सी मुख्यमंत्री उत्कृष्ट विद्यालयों के एक से आठ तक जो अध्ययनरत छात्र छात्राएं हैं उनका अर्धवार्षिक मूल्यांकन यानी अर्धवार्षिक योगात्मक मूल्यांकन यानी S A one दो हज़ार तेईस चौबीस जो आपका पुराना कैलेंडर में दिया हुआ था डेट की अट्ठाईस और तीस नवंबर तक लिया जाना है, ठीक है, दो पाली में। लेकिन जो है किसी ना किसी कारण से क्या हो जाता है वो एग्जाम आप सभी जानते हैं कि आप लोगों का हो नहीं पाया, ठीक है। तो उसी को संशोधित करते हुए जो है एक नया डेट दिया गया, आप देख सकते हैं यहाँ पे आगे कब से कब तक डेट दिया है, इसको नोट कर लीजिए और उसी हिसाब से आप लोग तैयारी में जुट जाइए, ठीक है। बीस से तीस नौ, तेईस नवंबर तक जो है इन सभी का वन से लेकर एट तक का एग्जाम होने वाला है, ठीक है। टाइमिंग भी दे दिया गया है, दो पाली में एग्जाम होगा, नौ साढ़े नौ बजे से आपका दो तीस तक आप लोग का एग्जाम होगा। नीचे देख सकते हैं टाइमिंग दिया गया है, हर एक क्लास वाइज दिया हुआ है, क्लास वन का, class two, three, four, five, six, seven, eight, ठीक है। तो फर्स्ट पाली में जो एग्जाम होने वाला है क्लास वन से लेकर आप देख सकते हैं क्लास एट तक सभी का एग्जाम होगा, ठीक है। और वहीं सेकंड पाली में देख सकते हैं दिया गया है क्लास थ्री से लेकर क्लास एट तक। तो सब्जेक्ट दे दिया गया है कि आप लोगों का बीस तारीख को जो है कौन सा एग्जाम होने वाला है, आप लोग देख सकते हैं हिंदी, उर्दू, बांग्ला, उड़िया, ठीक है, अन्य सभी जनजातीय भाषा का एग्जाम होने वाला है। आप उसके बाद क्लास टू का भी देख सकते हैं, जितना लैंग्वेज पेपर का एग्जाम है आप लोग का कक्षा आठ तक प्रथम पाली में आपका एग्जाम हो जाएगा कब, बीस तारीख को। दूसरा पाली में देख सकते हैं सभी का जो है यहाँ पे आपका क्लास थ्री का पर्यावरण अध्ययन, क्लास फोर का भी पर्यावरण अध्ययन, फाइव का भी पर्यावरण अध्ययन, और क्लास सिक्स सेवन एट का जो है जिनका संस्कृत तो संस्कृत, जिनका उर्दू तो उर्दू, ठीक है। सिक्स सेवन एट का संस्कृत और उर्दू, उर्दू में से कोई भी सब्जेक्ट का एग्जाम होगा जो वो रखे हुए हैं, ठीक है। ये हो गया बीस तारीख का। आप इक्कीस तारीख को देख सकते हैं सभी का सभी यहाँ पे देख सकते हैं प्रथम पाली में सभी क्लास का वन से लेकर एट तक जो है आप लोगों का क्या एग्जाम होने वाला है, अंग्रेजी यानी इंग्लिश विषय का एग्जाम होने वाला है। वहीं अगर बात करें सेकंड पाली आप लोगों का नहीं रहेगा, किनका किनका थ्री फोर और फाइव का नहीं रहेगा, खाली किसका रहेगा सिक्स सेवन एट का, ठीक है। उन लोगों का विज्ञान विषय का एग्जाम होगा दूसरा पाली में। कब से कब तक वो दूसरा पाली है देख सकते हैं, साढ़े बारह से ढाई बजे तक। और पहला पाली याद रखिएगा साढ़े नौ से आपका साढ़े ग्यारह तक। आगे देख सकते हैं क्या लिखा गया है। आगे जो है यहाँ पे आपका 21 तारीख 23 तारीख को जो है आप लोग का देख सकते हैं वन से लेकर एट तक जो है आप लोगों का क्या दिया गया है, गणित विषय का एग्जाम होगा, ठीक है। वहीं बात करें अगर दूसरा पाली में तो वन थ्री फोर और फाइव का नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इन लोगों का जो होगा किसका एग्जाम होगा, सामाजिक विज्ञान विषय का एग्जाम होने वाला है, ठीक है। इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा अच्छे से और इसी हिसाब से अपना तैयारी कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ जल्दी जल्दी शेयर कर दीजिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं आगे क्या लिखा गया है, आलोक में अर्धवार्षिक विषय से संबंधित तैयारी कराई जानी है। परीक्षा से संबंधित जो है आयोजन का आप लोग का निम्नवत दिया गया है। इसमें देख सकते हैं लिखा गया परीक्षा का आयोजन सभी सरकारी गैर सरकारी सहायता प्राप्त मॉडल जो भी स्कूल है, जितना भी स्कूल है, सभी जगह जहाँ पे jac board का पढ़ाई होता है वहाँ एग्जाम होगा ये। उसके बाद आगे देख सकते हैं जो मैंने बता दिया कक्षा एक से आठ तक दो दो पालियों में एग्जाम होगा। डेट टाइम डे टाइम भी आप लोगों को बता दिया गया, ठीक है। और कक्षा एक का मौखिक होगा। उसके बाद कक्षा एक से आठ, दो से आठ तक जो है वस्तुनिष्ठ यानी ऑब्जेक्टिव भी होगा, लघु उत्तरीय भी होगा, दीर्घ उत्तरीय भी, यानी ऑब्जेक्टिव होगा सब्जेक्टिव दोनों टाइप का एग्जाम होने वाला है। और कक्षा एक से आठ तक के हर विषय के लिए आपको दो घंटे का समय दिया जाएगा, लिख भी दिया गया टाइमिंग, हर एक एग्जाम के लिए आपको दो घंटे का टाइमिंग दिया जाएगा। आप लोग का ये क्वेश्चन जो होगा उत्तर पुस्तिका वहाँ से आएगा और वो आप लोग को जो है स्कूल टीचर के द्वारा दिया जाएगा, उसी में आपको आंसर लिखना है, ठीक है। आगे देख सकते हैं क्या लिखा गया है, अर्धवार्षिक परीक्षा 2023 का आयोजन दिनांक कितना किया जाएगा। फिर आगे देख सकते हैं यहाँ पे लिख भी दिया गया है कितने कितने मार्क्स का होगा। यहाँ पे लिख दिया गया कक्षा एक से पाँच तक साठ साठ अंकों का होगा, कक्षा छः से आठ तक भी आपका साठ साठ अंकों का होगा, ठीक है। और यहाँ पे लेकिन यहाँ पे दिया गया परंतु गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान जो है पचास पचास अंकों का होगा और लिखित होगा, ठीक है। और दस अंक का जो है आप लोग का प्रोजेक्ट होगा, यानी टोटल मिला के ये भी हो रहा है साठ अंक का एग्जाम होगा, पचास अंकों का और दस अंक का आपका जो है स्कूल से जो आप प्रोजेक्ट दिया गया था उसको अगर किए हैं तो उस हिसाब से आपको मार्क्स दिया जाएगा, ठीक है। बाकी जो भी सब्जेक्ट है गणित और विज्ञान और सामाजिक विज्ञान के अलावा जो भाषा पत्र है उसमें पूरा पूरी साठ मार्क्स का ही एग्जाम होगा। खाली गणित, आपका विज्ञान और सामाजिक विज्ञान जो होगा पचास मार्क्स का एग्जाम होगा, दस मार्क्स का आपका प्रैक्टिकल होगा। आगे देख सकते हैं क्या लिखा गया, चालीस अंकों का आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर किया जाएगा, ठीक है। तो मतलब देखिए अभी तक आपने जो एग्जाम दिया है, ठीक है, अभी तक आपने जो एग्जाम दिया है उसमें से आपका 40 नंबर का एवरेज निकाला जाएगा और 60 नंबर ये इस एग्जाम से आपको मिलने वाला है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम है दोस्तों, क्योंकि इसी एग्जाम में आपको 60 अंक मिलने वाला है और अभी तक जितना भी आपने एग्जाम दिया है, ठीक है, उन सब का एवरेज निकाला जाएगा। कितना नंबर के लिए? 40 नंबर के लिए, ठीक है। तो 40 और 60 मिला के टोटल कितना हो जाएगा आपका? 100 अंक हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देख सकते हैं 12 नंबर में लिखा गया है अर्धवार्षिक परीक्षा 2023 का परिणाम सभी प्राप्तांकों को जोड़कर घोषित किया जाएगा, यानी इसका आपका रिजल्ट भी बनने वाला है, ठीक है। और देख सकते हैं आप लोग का लैंग्वेज पेपर को लेकर भी लिखा गया, विद्यालय स्तर पर ही तैयार करने के लिए बोला गया क्वेश्चन को, ठीक है। लैंग्वेज वाला जो आप लोग का मातृभाषा के रूप में संथाली हो, खुड़िया कुड़ुक विषय हेतु प्रश्न पत्र जो है आपका विद्यालय स्तर से तैयार किया जाएगा। और जिले के द्वारा जेसीईआरटी कार्यालय उपलब्ध कराए गए छात्र छात्राओं के अनुरूप जो है जिले में कक्षावार विषय मुद्रित प्रश्न पत्र पुत्रिका हार्ड कॉपी में जिला स्तर तो जो है पहुंचाया जाएगा। यानी ये क्वेश्चन जो है आप लोगों का डायरेक्ट जो है स्कूल में ही पहुंचाया जाएगा, ठीक है। और आगे दिया गया है कुछ भी दिक्कत होगा तो स्कूल वाले जो है अपना वो कांटेक्ट करेंगे, ठीक है। तो ये था दोस्तों आप लोगों का जितना भी महत्वपूर्ण जानकारी देना था वो सभी मैंने दे दिया। आगे देख सकते हैं और भी इंपॉर्टेंट लिखा गया है यहाँ पे, क्या लिखा गया है कि ये सब जो देख रहे हैं ये सब टीचर्स के लिए लिखा गया कि वो लोग कैसे वो कलेक्ट करेंगे, लेके आएंगे सारा चीज़, ठीक है। तो आगे देख सकते हैं यहाँ पे आप लोग का रिजल्ट को लेकर एक दिया गया है, तो रिजल्ट वाला चीज़ को आप लोग ध्यान दे दीजिएगा। 10 जनवरी 2024 को विद्यालय स्तर पर विद्यालयों के द्वारा रिपोर्ट कार्ड साधारण एवं वितरण सुनिश्चित किया जाना चाहिए। संधारण और वितरण यानी आपको वहाँ पे आप लोगों का जो रिजल्ट बनेगा इसके आधार पे वो वितरित भी किया जाना है, ठीक है। अर्धवार्षिक परीक्षा का भी रिजल्ट आपको मिलने वाला है। चलिए आगे देखते हैं क्या लिखा गया है। और इसके साथ ही अभिभावक को भी बुलाया जाएगा आपका रिजल्ट देखने के लिए, यानी आपके माता पिता भी जाएंगे इस रिजल्ट को लेने के लिए। बस तो ये था आप लोगों का जो है एग्जाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। बाकी ये सभी टीचर्स के लिए दिया गया। तो जितना आप लोग के लिए इन्फॉर्मेशन दिया गया ये सभी चीज़ आप लोग नोट कर लीजिएगा। बहुत ही आप लोग का इंपॉर्टेंट समय है, इसको एकदम बेकार नहीं करना। अभी तक जितना भी आपका एग्जाम हुआ है ना, उन सभी का एग्जाम के आधार पर जो है आप लोग का 40 नंबर का एवरेज निकाला जाएगा। और ये जो एग्जाम होने वाला है ये अकेले आपको 60 अंक देने वाला है, ठीक है। रही बात ये क्लास 1 से लेकर 8 तक, अब दोस्तों क्लास 1 से 8 तक का जब निकल चुका है डेट, तो क्लास 9 से लेकर 12 तक का भी जो है प्री बोर्ड या आपका अर्धवार्षिक एग्जाम का भी रूटीन जल्द निकलने वाला है, ठीक है। और जो मैंने यहाँ पे मूल बिंदु ये बताया एकदम सेम टू सेम रहने वाला है शायद क्लास 9 से लेकर 12 तक के स्टूडेंट्स का। तो ये सब पॉइंट्स आप लोग नोट कर लीजिएगा और इसी हिसाब से तैयारी कीजिए। आने वाला जितना भी एग्जाम है उस सभी एग्जाम में बैठिएगा, क्योंकि आपने देखा कि 40 अंक का बात है यहाँ पे, ठीक है। तो आने वाला जो भी एग्जाम होगा आपका सैटरडे सैटरडे में, उस सभी एग्जाम को दिया कीजिएगा वीकली टेस्ट को, क्योंकि 40 अंक का बात है। और 10 नंबर आप लोग का स्कूल में क्या प्रोजेक्ट दिया गया उसके बारे में पूछ लीजिएगा और तैयार करके रख लीजिएगा। तो दोस्तों ये था आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट अपडेट। आशा करते हैं आज का वीडियो आप सबको पसंद आया। तो जल्दी जल्दी इस वीडियो को शेयर कर दे ताकि सभी का डाउट यहाँ पे क्लियर हो जाए। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।